देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दर्शकों आपका स्वागत है, मैं हूं आपके साथ राशिद ज़हीर। नीतीश कुमार ने कुछ दिन पहले भी एक ऐसा चाल चली थी जब बिहार में भारतीय जनता पार्टी को जमींदोज करके लालू प्रसाद यादव के लड़के के साथ सरकार बना ली थी। ये बहुत बड़ा कदम लोगों ने कहा, लेकिन उससे बड़ा कदम भारत के इतिहास में कभी-कभी कदम होते हैं। मेरी नज़र में वो था कि जब इंडिया गठबंधन की बुनियाद रखने के लिए नीतीश कुमार ने काम किया था और छः महीने आठ महीने पहले भारतीय जनता पार्टी जो 2024 में बिल्कुल ईजिली आती हुई दिख रही थी, इंडिया गठबंधन भले उसमें कुछ लड़ाइयाँ हों, बनने के बाद उसमें दिक्कत पैदा हो गई। एक चाल और चल दी है नीतीश कुमार ने। ये तो आप जानते हैं कि नीतीश कुमार ने अभी एक सर्वे कराया था जनगणना का, उसके अंदर उसने बताया कि कितने परसेंट कितने लोग हैं। हालांकि प्रधानमंत्री जी ने कहा कि ये समाज को विभाजित करने का काम है, लेकिन अमित शाह ने कहा कि हम तो इसके साथ हैं। ये बिहार में बात कही, सुशील मोदी ने भी कहा, और कांग्रेस भी इस वाले मुद्दे को भुनाने लगी पूरे देश में, राहुल गांधी जगह जगह कहने लगे। लेकिन आपको मालूम है इसकी उत्पत्ति किसने की थी? ये की थी लालू यादव ने। लालू प्रसाद यादव ने पुराने वक्त से ही वो जातिगत जनगणना के पक्ष में रहा बंदा, लेकिन नीतीश कुमार ने ऐसे वक्त में एक ऐसा चाल चल दी है कि 2024 जनवरी में जब श्री राम जी के मंदिर का दरवाजे को खोलने की बात होगी ना, और पूरी दुनिया, पूरे हिंदुस्तान को हिंदुत्व की चादर में नहलाने की बात होगी, उस समय नीतीश कुमार का यह दाव, चूंकि ये पेट से जुड़ा है, चल जाएगा। हुआ क्या है, उसने कह दिया कि ये लोग जिनको हमने बताया कि जातिगत एतबार से इतने लोग इतने हैं, इनको रिजर्वेशन ज्यादा मिलने चाहिए और इसकी जो सीमा है वो पचहत्तर परसेंट तक चली जाए। पचास तो है, दस परसेंट याद होगा मोदी जी ने दे दिया था, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन जो है ई डब्ल्यू एस, उन्होंने कहा पंद्रह परसेंट और बढ़ा दी जाए। और उसकी ये तमाम मैं खबर बता रहा हूं, लेकिन मैं पढ़कर सुना दूंगा आपको कि क्या सीएम नीतीश के मास्टर स्ट्रोक से बदल जाएगी बिहार की राजनीति, जानिए चुनाव पर। ये छोड़ दीजिए, मैं इसमें मोटी मोटी बात बताऊंगा। खबर पढ़ना किसी दूसरे अदारे की समझ में मुझे इसलिए नहीं आता क्योंकि खबर का मोमेंटो टूटता है। मैं सिर्फ एक जगह की चीज दिखाता हूं आपको। नीतीश ने कहा कि कहीं कोई बोल देता है कि इस जाति की संख्या बढ़ गई है तो उस जाति की संख्या बढ़ गई है। ये बताएं कि जब इसके पहले जाति आधारित गणना हुई ही नहीं तो आप कैसे कह रहे हैं कि इस जाति की संख्या घट गई? कौन सा डाटा था अमित शाह के पास जो अमित शाह कहने लगे थे मुसलमानों को यादव को बढ़ाकर बता दिया था। आगे लिखता है कि उस जाति की संख्या बढ़ गई, ये बहुत बकवास बात है, ये सब नहीं बोलना चाहिए, जब भी हुआ है केंद्र की सरकार ने कराया है। अब जो उन्होंने कहा है कि किस वर्ग में कितना गरीब आदमी अपनी जिंदगी को मुश्किल से गुजार रहा वो देख लीजिए। लिखता है अखबार के पिछड़ा वर्ग के तैंतीस पॉइंट सोलह, सवा तैंतीस परसेंट पिछड़ा वर्ग के अंदर गरीब परिवार है। पिछड़े वर्ग में, सामान्य वर्ग में पच्चीस फीसद है, अत्यंत पिछड़ा में तैंतीस पॉइंट फिफ्टी एट, साढ़े तैंतीस फीसद वो परिवार हैं जो गरीब हैं, जिनको ज़्यादा संसाधन देने की ज़रूरत है। एससी के अंदर बयालीस परसेंट नाइन यानी कि तैंतालीस फीसद एससी के अंदर है और एसटी के अंदर बयालीस पॉइंट सेवन। एक्चुअल स्थिति, बीमारी पता करके खाना देने की बात, दवाई देने की बात चल रही है। नीतीश कुमार के बारे में मैं आपको बताऊं दर्शकों कि ये वाला तुरुप का इक्का चुनावी एतबार से, हालांकि ये तो मैं होना चाहिए था पिचहत्तर साल पहले और पचास साल पहले या चालीस साल पहले, अब ये पिचहत्तर साल और सौ साल होने वाले हैं जब, अब ये पता कर रहे हैं कि दरअसल किसने कितने भूखे हैं, किसको क्या देना चाहिए, वरना इतने मोटे मोटे पेट जो धनाढ्य के कर दिए हैं, जो अपर क्लास है मुस्लिम का हो या हिंदू का, वो दस पंद्रह परसेंट है और उनके हालात देखिए एक ज़माने से मजबूत है, पिचासी फीसद मुस्लिम समा सब दलित और हरिजन और तमाम जो तरह के वर्ग हैं, ओबीसी, अति पिछड़ा, पिछड़ा, ये दो वक्त की रोटी खाने के लिए परेशान है। अब ये जो सर्वे निकल के मैं आपको बता रहा हूँ कि इतने परिवार इतने हैं, सामान्य वर्ग में भूमिहार सबसे ज़्यादा पच्चीस परसेंट गरीब हैं, कायस्थ में तेरह परसेंट हैं और यादव में सबसे ज़्यादा हालात खराब है। मुसलमान की वो जो आपको मालूम ही है, वो जो तमाम रिपोर्ट्स आई थी। तो अब अगर नीतीश कुमार ने ये बात कह दी है तो एक बात मैं आपको और बता दूं, कितना भी हिंदुत्व पैदा कर दिया जाए, एक प्रोफेसर हैं लक्ष्मण यादव, वो एक बात कह रहे थे, वो ये कह रहे थे कि भले कृषि प्रधान देश कहा जाता हो भारत को, लेकिन ये जाति प्रधान देश है। मायावती का वोट मायावती के तरफ आ जाएगा, बशर्ते मायावती एक्टिवली मांगे। यादव वोट मुलायम सिंह पे जाता ही है। मुसलमानों ने तो बहरहाल अपनी कोई पार्टी नहीं बनाई, वो तो कभी कांग्रेस के पीछे, कभी समाजवादी, कभी ममता बनर्जी, और अच्छी बात है, वरना उसको पाकिस्तान की पार्टी बना देते ये लोग। देश का बीस फीसद मुसलमान इकट्ठा होकर के अगर अपना समर्थन देने लगेगा ना किसी को भी, सरकारें बनवा देगा आधे से ज़्यादा प्रदेशों में। लेकिन बहरहाल अच्छी बात है, वरना ये पाकिस्तान बना देते उसकी पार्टी को। एम I am की पार्टी को क्या बना के रख दिया बताइए आप हमें। वहाँ का मुसलमान भी कहता मत करो ये काम, छोड़ो रहने दो, इन्हीं के साथ मिलने जुलने में बेहतर है। लेकिन सब लोगों ने अपनी पार्टी बना रखी है साहब। खैर, तो बहरहाल नीतीश कुमार का ये वाला जो एक्टिव रोल आया है निकल करके, वो परसों शायद विधानसभा में पांच प्रस्ताव भी लाने वाले हैं। इससे भारतीय जनता पार्टी बड़ी बौखलाई हुई है। मैं Twitter पर देख रहा था आज कि नीतीश कुमार का एक बयान जो उन्होंने थोड़ी जनसंख्या के संबंधित दिया है, थोड़ी लैंग्वेज मुझे भी वल्गर लगी, लेकिन अब बिहार के लोग हैं, पता नहीं किस प्रकार के किस सेंस में बात की, मुझे एग्जैक्टली समझ में नहीं आया है। लेकिन फिर भी वहाँ महिलाएं मौजूद थी, उस वाले बयान को इतनी तेज़ी से लगा दिया गया है कि नीतीश कुमार का कैरेक्टर असैसिनेशन करने की कोशिश की गई है, क्योंकि नीतीश कुमार ने छक्का मार दिया है आखिरी बॉल पर।
और ये ऐसा छक्का है कि उत्तर प्रदेश भले हिंदुत्ववादी पूरी की पूरी छत्रछाया में जीता हो, लेकिन जातिवाद यहाँ पर भी मौजूद है, उड़ीसा में, बंगाल में, और तुम्हारा वो जो है क्या कहते हैं बिहार में और हरियाणा में भी। और यहाँ पर जो है ना ये बहुत तेज़ी से काम करने वाला है। और रेस्ट ऑफ द कंट्री, वहाँ तो राहुल गांधी ने बुनियादें हल्की कर रखी हैं। नीतीश कुमार को वाकई सलाम, और उन्हें ऐसा ज़बरदस्त काम कर दिखाया जो भारतीय जनता पार्टी को 2024 में शायद है बहुत बड़ा डेंट दे दे। आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ आता हूँ। जय हिंद।